नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बगवान शिव शंकर की पूजा में वे कौन सी गलती है जो आपको बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए साथ ही हम आपको यह भी बताएंग लेकिन आज हम जिस चीज के बारे में जिस एक खास चीज के बारे में बताने वाले हैं वेसाइद ही आपको पता होगी यह चीज है तो बहुत मामुली हो सकता है कि आपकी घर में ही मौजूद हो लेकिन यह शिव लिंक पर जब चड़ आती है तो यह बहुत खास हो जाती है इसलिए दोस्तों पूरी जानकारी के लिए आप इस पूरी वीडियो को अवश्य देखेगा अंतर तक देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी हो सके पूरा उपाय आप जान ले ताकि आप अपने जीवन में काम्याबी हासिल कर सकें भगवान की अची मनुकंपा आपको प्राप्त हो सके भगवान का असिरवाद आपको मिल सके इसलिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में एक बार लिख दीजिए हर हर महादेव शिवशंकर बोले नात माता रानी की जै जै माता दी जै बजरंग बली एक बर अवश्चे लिख दें स जोसतों चाहें कुछ भी हो जाए लेकिन भगवान सिर्व शंकर के पास यह पास चीजें कभी मत रखना क्योंकि अगर आप ने रखी तो भगवान सिर्व शंकर अपके बेहत क्रोधित दोस्तों पहली चीज है जहां कहीं भी आपके घर के मंदिर में भगवान शिव शंकर की शिवलिंग हो प्रतिमा हो तस्वीर हो या मूर्ती हो वहाँ पर आपको चपल लेकर के बिलकुल भी नहीं जाना चाहिए ज़रा सोचिए जहां आप रहते हैं जिस कमरे म और आपको मिलने वाला फल भी आपको नहीं मिलता है दोस्तों दूसरी चीज तो सास्त्रों में भी वर्जित है अक्सर महिलाएं अपने मासिक धर में आने के बावजूद बिना किसी को बता ही पूजा पाठ आदी कर लेती है जो कि सास्त्रों में पूर्ट वर्जित है आप इसी जगह पर धन बरसने लगता है, क्योंकि सास्तरों के अनुसार शिवलिंग से हर वक्त उर्द्या का संचार रहता है, इसलिए शिवलिंग पर जल धारा हमेशा होनी चाहिए, जो कि शिवधारा को सांत रखता है, कुछ लोग अपने घर में शिवलिंग स्थापित कर लेते हैं, लेकिर कभी-कभी यूज पर जल चड़ाते हैं, तो अगर आप शिवलिंग पर जल नहीं चड़ा सकते हैं, तो आप अपने घर में शिवलिंग को भी मत रखिए, क्योंकि गरुन पुरानों में बताया गया है, कि इससे घर का विनास होने लगता है, और पूरा परिवा शिवलिंग को तुलसी में रख देते हैं, इससे घर में परिशानिया आना सुरू हो जाती है, इसलिए दोस्तों, शिवलिंग पर कभी तुलसी भी नहीं चड़ानी चाहिए, शिवलिंग में और तुलसी में सदैब एक सुनिचित दूरी होनी जरूरी है, इसके अलावा दो जोग व्यक्ति इस्तरी के साथ सम्मंद बनाने के बाद मास मदीरा आदी इनका सेवन करने के साथ मंदिर में प्रवेश करता है तो ऐसे व्यक्तियों से महादेव रुष्ट हो जाते हैं। ऐसे आसरन वाला व्यक्ति सास्तरों के अनुसार गोरपाप का दायतु लिये होता है ऐसा व्यक्ति नर्क में जाता है। इसी के साथ ही दोस्तों सास्तरों में कुछ ऐसी चीजें भी बताई गई हैं जिनने अगर आप शिवलिंग पर चड़ा देते हैं तो इससे शिवजी बह की लालसा हो वे सभी पूर्ण हो जाती हैं दोस्तों सबसे पहली चीज है शिवलिंगी के बीज शिवलिंग पर शिवलिंगी के बीज चड़ाने से व्यक्ति निरोगी तो बनता ही है साथ ही धनवान भी बन जाता है दूसरी चीज है दोस्तों आकडे के पौदे के फूल जि तो दोस्तों आज की इस वीडियो में चेवल इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्दे में इजादे धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले हरर महादेब भोले नात शिवशंकर महादेब जै मातादीम जै मालक्ष में जै बजरंग बली